दोस्तों नमस्कार, मैं हूं सुखदेव कंबोज और एक बार फिर से हाजिर हुआ हूं आपके सामने एक नई वीडियो लेकर के। आज का टॉपिक हमारा दोस्तों रिलेटेड है जनरल साइंस से। टॉपिक का नाम है हमारा Blood Group, रक्त समूह। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है आपका। ये कंपटीशन क्लासेस के जितने भी एग्जाम्स होते हैं, जितने भी आज इंडिया के अंदर एग्जाम हो रहे हैं, उसके अंदर अगर जनरल साइंस पूछी जा रही है तो यहाँ से क्वेश्चन आपका पक्का पूछा जाता है। तो आज हम इसी पर चर्चा करेंगे कौन-कौन से क्वेश्चन कैसे कैसे बन सकते हैं। तो Blood Group की बात करती हैं, रक्त समूह इंसान के अंदर जो ब्लड होता है उसके बहुत अलग-अलग ग्रुप होते हैं, किस किस टाइप के होते हैं, तो उसकी शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले जो रक्त समूह की खोज की थी, सबसे पहले क्वेश्चन ये बनता है कि रक्त समूह की खोज किसने की थी। तो इसके खोजकर्ता कौन थे दोस्तों? इसके खोजकर्ता थे कार्ल लैंडस्टीनर। कार्ल लैंडस्टीनर, तो ये इसके खोजकर्ता थे। इन्होंने सबसे पहले क्या की थी? रक्त समूह की खोज की थी। इन्होंने बताया था कि रक्त के ब्लड के भी अलग-अलग ग्रुप होते हैं। इन्होंने कौन से प्रकार के रक्त की खोज की थी? एबीओ प्रकार की। ये एबीओ प्रकार क्या है ये आगे पढ़ेंगे। एबीओ प्रकार के रक्त समूह की इन्होंने खोज की थी और बताया था कि अलग-अलग Blood Group है और उसके अंदर कैसे कैसे उनका विभाजन किया गया है। अब बात करते हैं दोस्तों अलग-अलग Blood Group की, कौन-कौन से क्वेश्चन बनेंगे, सारे हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं, तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। अब लैंडस्टीनर ने दो एलिमेंट्स के बारे में, दो तत्वों के बारे में, दो चीजों के बारे में बताया। एक तो बताया उसने एंटीजन, एंटीजन, और एक उसने बताया एंटीबॉडी। अब ये क्या होता है एंटीजन और एंटीबॉडी, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। एंटीजन सबसे पहले देखेंगे कि पाया कहाँ जाता है। एंटीजन पाया जाता है दोस्तों आरबीसी की सतह पर। आरबीसी जिसको हम लाल रक्त कणिकाएं बोल देते हैं, रेड ब्लड सेल्स हमारे रक्त का ही पार्ट होता है एक। आरबीसी की सतह पर ये पाए जाते हैं, आरबीसी की सतह पर ये पाए जाते हैं। जबकि एंटीबॉडी जो होती है हमारी, ये रक्त प्लाज्मा के अंदर पाया जाता है। कहाँ पे पाया जाता है? रक्त प्लाज्मा के अंदर पाया जाता है। अब ये होता क्या है एंटीजन? एंटीजन हिंदी के अंदर इसको बोल देते हैं हम प्रतिरक्षी। तो एंटीजन आरबीसी की सतह पर पाया जाता है, जबकि एंटीबॉडी क्या पाया जाता है? रक्त प्लाज्मा के अंदर पाया जाता है। और जो रक्त एंटीजन होता है ये ग्लाइकोप्रोटीन के कण होते हैं। क्या होते हैं दोस्तों? ग्लाइकोप्रोटीन के ये कण होते हैं, प्रोटीन के कण होते हैं। जबकि जो हमारी एंटीबॉडी है, एंटीबॉडी क्या होती है? ग्लोब्यूलिन प्रोटीन, ग्लोब्यूलिन प्रोटीन, इस प्रोटीन के कण होते हैं। तो ये तो है दोस्तों इनके बारे में नॉर्मल जानकारी।
तो कार्ल लैंडस्टीनर रक्त समूह की खोज कर ली, उसने दो चीजें बताई कि रक्त में क्या होते हैं, एंटीजन होते हैं और एंटीबॉडी होते हैं। एंटीजन उसने बताया कि आरबीसी की सतह पर होते हैं, और ये होते क्या हैं एक्चुअल में, ग्लाइकोप्रोटीन के कण होते हैं, एक प्रकार का प्रोटीन है उसके कण होते हैं। जबकि उसने एंटीबॉडी के बारे में बताया कि रक्त प्लाज्मा में स्थित होते हैं और ग्लोकोब्यूलिन प्रोटीन के कण होते हैं। फिर उसने बताया कि एंटीजन कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के, कैपिटल ए और कैपिटल बी। जबकि एंटीबॉडी क्या होते हैं, स्मॉल ए और स्मॉल बी, ये उसने बताया। अब उसने खुद ने नाम दिए कैपिटल ए कैपिटल बी। तो एंटीजन और एंटीबॉडी इन्हीं के आधार पर क्या बांटे गए हैं रक्त समूह, यानी एंटीजन किसके अंदर क्या पाया जाता है, एंटीबॉडी कौन सा पाया जाता है, इसी के आधार पर, यही आधार है रक्त समूह को बांटने का, Blood Group जो अलग-अलग होते हैं। अब देखते हैं Blood Group कौन-कौन से होते हैं, उसमें क्या एंटीजन पाया जाता है, कौन सा एंटीबॉडी पाया जाता है, कौन सा बंदा किसको रक्त दे सकता है, किसको नहीं दे सकता, गलत दे देगा तो क्या होगा, ये सारी चर्चा हम अभी करते हैं। तो हमने देखा एंटीजन दो प्रकार के होते हैं, capital A capital B RBC की सतह पर पाए जाते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन के कण होते हैं, जबकि एंटीबॉडी हमारे क्या होते हैं, स्मॉल ए स्मॉल बी, दो प्रकार के होते हैं, रक्त प्लाज्मा में इनकी उपस्थिति होती है, ग्लोब्यूलिन प्रोटीन के ये क्या होते हैं, कण होते हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों आगे, अब आगे देखते हैं रक्त समूह, Blood Group कौन कौन से होते हैं आपको पता है। एक होता है ए, एक होता है बी, एक होता है ए बी और एक होता है ओ। ये चार प्रकार के क्या होते हैं, रक्त समूह होते हैं। अब इन रक्त समूह को ऐसा किस लिए बांटा गया है, एंटीजन और एंटीबॉडी के आधार पर। तो अगर मैं एंटीजन यहां पे बात करूं, एंटीजन, और यहां पे लिखता हूं मैं एंटीबॉडी। अब कौन से ग्रुप के अंदर कौन सा एंटीजन पाया जाता है और कौन सा एंटीबॉडी पाया जाता है, ये हमने देखना है। अगर मैं रक्त समूह ए की बात करूं, ए ग्रुप वाले जो होते हैं उनके अंदर एंटीजन तो क्या पाया जाता है, ए ही पाया जाता है। एंटीजन क्या पाया जाता है, हमने देखा था एंटीजन कैपिटल और कैपिटल बी होता है, तो एंटीजन ए ही पाया जाएगा, जबकि एंटीबॉडी जो होता है वो इसका जस्ट विपरीत बी पाया जाएगा। वही कहानी यहाँ पे बी के अंदर एंटीजन तो क्या पाया जाएगा, बी ही पाया जाएगा, जबकि एंटीबॉडी क्या होगा, स्मॉल ए होगा। अब बात करते हैं ए बी ग्रुप की। ए बी ग्रुप, ए बी यहां पे दोनों है तो यहां पे दोनों के दोनों एंटीजन पाए जाएंगे, ए भी होता है यहां पे, बी भी होता है, जबकि एंटीबॉडी ए बी ग्रुप के अंदर नहीं होता, यहां पे कोई भी एंटीबॉडी नहीं होता। इनका फर्क क्या पड़ता है ये अभी हम चर्चा करेंगे। अब बात करते हैं ओ ग्रुप की। ओ ग्रुप के अंदर क्या नहीं होता, एंटीजन उपस्थित नहीं होता, जबकि क्या होते हैं, एंटीबॉडी दोनों के दोनों होते हैं।
ए एंड बी। तो हमने ये देखा, ये तो ए और बी के बारे में ज़्यादा चर्चा करने का विषय नहीं है, क्योंकि ए के अंदर एंटीजन ए है, एंटीबॉडी बी है, जबकि बी के अंदर एंटीजन क्या है, बी है और एंटीबॉडी क्या है, स्मॉल बी है। जबकि हमने ये देखा कि ए बी जो ग्रुप है उसके अंदर एंटीजन तो दोनों हैं, ए और बी, लेकिन एंटीबॉडी उपस्थित नहीं है। और यहाँ पे हमने ओ ग्रुप के अंदर ये देखा कि एंटीजन कोई नहीं है, जबकि एंटीबॉडी क्या है, ए और बी ग्रुप है। अब बात करते हैं कि इनका काम क्या होता है। अब आपने देखा होगा कई बार किसी को चोट लग जाती है या किसी का एक्सीडेंट हो जाता है तो हमें क्या होती है, रक्त की जरूरत पड़ती है। तो रक्त की जब जरूरत पड़ती है तब हम क्या करते हैं, एक दूस-, दूसरे, अ, जिसके पास रक्त होता है उसी समूह का, तो हम उससे ले लेते हैं। अगर क्या होगा, अगर हम दूसरे रक्त का, मतलब दूसरे ग्रुप का अगर क्या ले लेंगे, रक्त ले लेंगे, तो उससे क्या होगा दोस्तों, सपोज that कि किसी का ए Blood Group है, उसने क्या ले लिया, बी वाले से रक्त ले लिया, तो क्या होगा, ए ग्रुप उस बंदे का है तो उसके अंदर क्या थी, एंटीजन ए था और एंटीबॉडी क्या था, बी था। लेकिन जैसे ही वो बी का रक्त उसके अंदर पहुंचता है तो क्या होता है, एंटीबॉडी यहां पे ए और यहां पे बी, तो ये आपस में क्या हो जाता है, इनका टकराव हो जाता है। तो एंटीजन ए और बी का क्या हो जाता है, टकराव हो जाता है, या यूं कहिए कि ये विपरीत हैं एक दूसरे से, तो ये क्या कर लेते हैं, आपस में क्रिया कर लेते हैं। जब ये क्रिया हो जाती है तो क्या होता है, ये एक्सेप्ट नहीं कर पाता। जब एक्सेप्ट नहीं होता, इसका रक्त ब्लड नहीं होता, तो इनकी जो आरबीसी हैं आपस में क्या बना लेती हैं, एक गुच्छेनुमा संरचना बना लेती हैं, जिसके कारण पूरा का पूरा जो रक्त है, जो ब्लड है, उनका क्लॉट बन जाता है और व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। तो इसीलिए एक ग्रुप का दूसरे ग्रुप में खून नहीं चढ़ता। अब कैसे कैसे चढ़ेगा, कौन कौन दे सकता है, कौन कौन नहीं दे सकता, उसकी भी चर्चा हम धीरे धीरे आगे बढ़ाएंगे। अब बात करते हैं कि रोकता कौन है, किसके आने से, मतलब, अ, क्या चीज है जो एक Blood Group का दूसरे Blood Group को जब खून देते हैं, रक्त दिया जाता है, तो क्या चीज रोकती है। रोकती क्या चीज है दोस्तों, एंटीबॉडी रोकती है। तो यहां से अगर मैं ये निष्कर्ष निकालूं, हम सबको पता है कि ए बी जो होता है वो क्या, उसको क्या बोला जाता है दोस्तों, ए बी ग्रुप वाला सर्वग्राही, सर्वग्राही इसको बोला जाता है। यानी ए बी ग्रुप वाला जो बंदा है वो सभी का खून क्या कर सकता है, ले सकता है। क्यों बोला जाता है ये भी हम चर्चा करते हैं अभी। और ओ ग्रुप को क्या बोला जाता है, सर्वदाता बोला जाता है, सर्वदाता।
सर्वग्राही यूनिवर्सल एक्सेप्टर, सर्वदाता यूनिवर्सल डोनर, इंग्लिश के अंदर नाम है। अब देखते हैं कि ए बी को सभी का रक्त क्यों दिया जा सकता है। ए बी ग्रुप के अंदर देखा हमने कि एंटीबॉडी उपस्थित नहीं है। जब एंटीबॉडी उपस्थित नहीं है, ये एंटीबॉडी एक तरह के क्या होते हैं, ये सैनिक होते हैं रक्त के हमारे। क्या होते हैं? सैनिक होते हैं। जब सैनिक ही उपस्थित नहीं है तो वहां पे कोई भी क्या हो सकता है, एंटर कर सकता है, कोई भी जाकर के हमला कर सकता है। तो इसीलिए ए बी जिसका रक्त समूह है वो सर्वग्राही है, क्योंकि वहां पे क्या उपस्थित नहीं है, एंटीबॉडी उपस्थित नहीं है, सैनिक कोई भी उपस्थित नहीं है और इसको रोकने वाला नहीं है, तो किसी भी Blood Group का इसको क्या दिया जा सकता है, ब्लड दिया जा सकता है। दोस्तों यही फर्क होता है। अब हम बात करते हैं किसकी, सर्वदाता की। सर्वदाता यानी ये सबको खून दे क्यों सकता है। अब देखो, सपोज करो इसके पास दोनों तरह के सैनिक हैं, ए वाले भी और बी वाले भी। अगर ओ ग्रुप का इसको देते हैं खून, ब्लड इसको क्या चढ़ा दिया जाता है, ओ ग्रुप सर्वदाता है, ये सबको दे सकता है। इसको देगा तो यहां रोकने वाला तो कोई है ही नहीं, ये तो सबका ले ही सकता है। और अगर मैं कहता हूं कि ओ ग्रुप वाला किसको दे रहा है, बी को दे रहा है, तो यहां पे इसको रोकने वाला कौन है? अगर इसका ब्लड इसको जाता है तो यहां पे रोकने वाला इसके पास क्या है, ए है, यानी एंटीबॉडी इसका ए है। जबकि ए और ए यहां पे ए लेकर के ही आ रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, यानी ये इसको ब्लड दे सकता है। इसके लिए ए पड़ा हुआ है। अब अगर ए है और एंटीजन तो कोई है ही नहीं जिसको ये रोक सके, ये चीज किसको रोकती है, एंटीजन को रोकती है। एंटीजन रोकते ही है तो एंटीजन तो है ही नहीं, तो यहां पे गया तो एंटीजन था नहीं, तो इसने कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करी। अब वही बात है कि ये ए के पास गया, यानी ओ वाले ग्रुप का ए को हम देते हैं अगर खून या रक्त चढ़ाया जाता है, तो अगेन यहां पे एंटीबॉडी क्या है, बी है, और एंटीजन किसी को रोकना तो है ही नहीं, क्योंकि एंटीजन तो है ही नहीं उसके पास, तो इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो इसीलिए दोस्तों क्या बोला जाता है कि ए बी ग्रुप जो है वो होता है सर्वग्राही, जबकि ए ओ ग्रुप जो होता है सर्वदाता होता है। ये तो थी मोटी मोटी बात। अब आपके मन में प्रश्न आता होगा कि ओ पॉजिटिव, बी पॉजिटिव, ये सारी चीजें क्या होती हैं, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो हमने मोटे मोटे तौर पर ये देखा कि रक्त समूह कितने प्रकार के होते हैं, ये चार प्रकार के होते हैं, ए, बी, ए बी और ओ। ए के अंदर एंटीजन ए पाया जाता है, एंटीबॉडी बी पाया जाता है। बी ये वाले एंटीबॉडी यानी ये शरीर के सैनिक होते हैं, रक्त के सैनिक होते हैं, ये रोकेंगे दूसरे ब्लड को आने के लिए। अगर जो इनका सूटेबल होगा उसी को आने देंगे, नहीं तो नहीं आने देंगे। या यूं कहें कि बी जो एंटीबॉडी है वो किससे संबंध है, उसका ए से संबंध है, यानी ये वाला आएगा तभी इसको पहचानेगा, अदरवाइज कोई अदर आएगा तो उसका क्या कर लेगा, ये प्रतिकार करेगा, ठीक है, रिजेक्ट कर देगा। अब बात करते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव कैसे होते हैं। तो इसको हम इरेज कर देते हैं।
अभी तक तो क्या चल रहा था, सिंपल Blood Group चल रहा था। अब ये पॉजिटिव और नेगेटिव की कहानी कब से आई? तो साइंस जैसे जैसे साइंस ने तरक्की की तो क्या हुआ, एक खोज और की गई। वो खोज किसने की थी? अगेन लैंडस्टीनर और वीनर नाम के दो वैज्ञानिक। लैंडस्टीनर तो वही आदमी जिसने क्या किया था, रक्त समूह की खोज की थी। इसके साथ एक और मिल गया वीनर। तो इन दो बंदों ने क्या की, अपनी खोज की और मकाका रीसिस बंदर, मकाका रीसिस बंदर, ये बंदरों की एक प्रजाति है, उस पर खोज की और ये पाया कि उनकी जो आरबीसी है यानी रेड ब्लड सेल है, उनकी सतह पर, उनकी सतह पर क्या पाया गया, एक कारक एक्स्ट्रा पाया गया। वो कारक, उसको उन्होंने क्या नाम दिया, आरएच कारक। ये एंटीजन और पाया गया। ये था क्या यहाँ पे, एंटीजन था दोस्तों। तो उन्होंने ये पाया, जब उन्होंने बंदरों का अध्ययन किया तो उनकी आरबीसी को जब चेक किया तो ए बी उनके अलावा क्या पाया गया, एक आरएच फैक्टर और पाया गया एंटीजन के रूप में। फिर उन्होंने क्या किया, यही रिसर्च क्या की मानवों पर की, यानी ह्यूमंस पे की। तो तब उन्होंने पाया कि आरएच फैक्टर किसमें भी होता है, ह्यूमंस के अंदर भी होता है, आदमियों के अंदर भी होता है। और अगर हम बात करें तो लगभग 95% लोगों के अंदर ये आरएच फैक्टर पाया जाता है। ठीक है, 90 टू 95% जो है आरएच फैक्टर उसके अंदर पाया जाता है। और पाया कहाँ जाता है, वही आरबीसी की सतह पर पाया जाता है। तो यहाँ से ये आरएच फैक्टर वाला आया कहानी, तभी से हमारा रक्त पॉजिटिव और नेगेटिव में क्या हो गया, बंट गया। अब जिसके अंदर तो क्या होता है, आरएच फैक्टर उपस्थित होता है, उसको हम क्या कह देते हैं, पॉजिटिव। और जिसके अंदर आरएच फैक्टर नहीं होता उसको हम क्या बोल देते हैं, नेगेटिव बोल देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी का Blood Group ओ है, ए है, सॉरी ए है, तो ए पर क्या होगा, उसके अंदर एंटीजन, मैंने क्या कहा, एंटीजन कौन सा होगा, ए ही होगा। और एंटीबॉडी, एंटीबॉडी क्या होगा, स्मॉल बी होगा, अपोजिट होगा इसका। अब क्या कहता है कि एक आरएच फैक्टर खोजा गया, वो था क्या, एंटीजन था। अगर इस बंदे के अंदर जिसका Blood Group क्या है, ए है, इसके एंटीजन एक और पाया गया, कौन सा, आरएच कारक। अगर इसके अंदर आरएच पाया गया तो ये ग्रुप, ग्रुप जो इसका हो जाएगा, यानी इसका Blood Group क्या कहलाएगा, ए पॉजिटिव कहलाएगा। ठीक है, अगर इसकी आरबीसी की सतह पर आरएच पाया गया तो ये क्या कहलाएगा, ए पॉजिटिव वाला बंदा कहलाएगा, यानी इसका Blood Group क्या माना जाएगा, ए पॉजिटिव माना जाएगा। अब अगर इसकी वाइस वर्सा की बात करते हैं, अगर ये आरएच फैक्टर यहां पे नहीं है, अब इसका Blood Group क्या हो जाएगा, ए नेगेटिव हो जाएगा। बस इतनी सी कहानी है। अगर आर एच फैक्टर है किसी व्यक्ति के अंदर तो उसका पॉजिटिव होता है, यानी अगर किसी का मान लो बी पॉजिटिव है तो बी पॉजिटिव का मतलब ये है कि उसके अंदर आर एच फैक्टर है, आर एच फैक्टर है तो इस बंदे का पॉजिटिव ग्रुप है। तो ये थी पॉजिटिव और नेगेटिव की कहानी। अब जैसे कि हमने कहा कि अगर विपरीत अलग Blood Group का व्यक्ति क्या करता है, दूसरे Blood Group वाले को क्या देता है, रक्त देता है अपना, तो एंटीजन एंटीबॉडी की क्या होने, टकराव होने के कारण क्या हो जाता है, आरबीसी आपस में दोनों Blood Group की आरबीसी क्या कर लेती हैं, क्रिया कर लेती हैं, जिससे क्या हो जाता है, आरबीसी का क्या बन जाता है, गुच्छा बन जाता है, यानी क्लॉट बन जाता है, जिससे व्यक्ति की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तो ये दोस्तों कहानी थी आपकी पॉजिटिव कैसे होते हैं और नेगेटिव कैसे होते हैं। और अगर हम बात करें, अब हमारी डेफिनेशन थोड़ी सी बदल गई है। पहले हम मैं क्या कह रहा था, सार्वत्रिक दाता। मैंने क्या कहा था, जो सबको खून दे सकता है, सबको ब्लड दे सकता है, वो होता है ओ। ओ कह रहे थे अपने। लेकिन अब हमने क्या पढ़ लिया कि पॉजिटिव और नेगेटिव होता है। तो सार्वत्रिक दाता में, सार्वत्रिक दाता में ओ नेगेटिव जो होता है वो होता है सार्वत्रिक दाता। ये क्यों होता है, इस पर हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी। हमने क्या पढ़ा था, ओ ग्रुप पढ़ा था। इसका एंटीजन मैंने क्या बताया था, एंटीजन इसके पास होता ही नहीं है, जबकि एंटीबॉडी क्या होता है, एंटीबॉडी इसके पास दोनों होते हैं। अब इसको मैं क्या सार्वत्रिक दाता किस, अब देखो यहाँ पे एंटीजन नहीं है और यहाँ पे आर एच फैक्टर भी मैंने नहीं लिखा, तो इसका मतलब ये क्या है, इस कौन सी स्थिति है इसकी, ओ नेगेटिव वाली स्थिति है। ओ नेगेटिव वाली स्थिति के अंदर ही देखो एंटीबॉडी, एंटीजन कोई है नहीं। जब एंटीजन कोई है नहीं तो एंटीबॉडी किसी को भी चढ़ा दो, यानी अगर बी ग्रुप वाले को चढ़ाते हो या ए ग्रुप वाले को चढ़ाते हो, मान लो ए ग्रुप वाले को चढ़ा दिया इसका खून, ए ग्रुप वाले में एंटीजन क्या होगा, ए होगा, और एंटीबॉडी क्या होगा, बी होगा। अब इसका Blood Group, जिसका जो ब्लड है इसको चढ़ा दिया गया। अब इसने जैसे ही चढ़ाया तो इसका एंटीबॉडी यानी बी जो इसका सैनिक है उसने पहचाना किसको, एंटीजन को, और एंटीजन कोई है ही नहीं तो उसको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, और सिंपली इसका खून, इसका ब्लड जो है इसके अंदर चढ़ गया। अब क्या हुआ, ये था ओ नेगेटिव की कहानी जब आर एच फैक्टर नहीं था दोस्तों। अब मैं क्या कहता हूं कि अगर ये आर एच फैक्टर है यहां पे, तो आर एच फैक्टर है तो आर एच फैक्टर क्या है, एक एंटीजन है, एंटीजन यहां पे है तो ये ओ क्या स्थिति, ओ की स्थिति क्या हो जाएगी, ओ पॉजिटिव हो जाएगी। अब देखते हैं ये ब्लड इसको दे सकता है या नहीं दे सकता। अब ये इसके अंदर जब ब्लड जाएगा तो इसका सैनिक यानी इसका जो एंटीबॉडी क्या करेगा, एंटीजन देखेगा यहाँ पे तो आर एच बैठा हुआ है, आर एच बैठा हुआ है तो आर एच के लिए तो वो क्या करेगा, इसको रोकेगा, क्योंकि इसको पहचानता नहीं है तो सिर्फ किसको पहचानता है, ए। अगर ए आ गया तो, तो ये क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा, अदरवाइज ए के अलावा कोई भी आता है तो क्या करेगा, उसको रिजेक्ट कर देगा। उसने देखा आर एच आ गया, आर एच आ गया जो इसके तो हिसाब में आ नहीं रहा, तो ये क्या कर देगा, इसको रिजेक्ट कर देगा, यानी ओ पॉजिटिव वाला बंदा नहीं दे सकता, केवल ओ नेगेटिव वाला बंदा, यानी जब आर एच फैक्टर नहीं होगा उसी को हम क्या कहेंगे, यूनिवर्सल डोनर कहेंगे, सार्वत्रिक दाता कहेंगे। यानी अब हमको पता लग गया कि ओ नेगेटिव क्या होता है, सार्वत्रिक दाता होता है। इसी तरह सेम कहानी किसकी है, ए बी की है। ए बी के अंदर भी क्या है, कौन, ए बी को हमने क्या कहा था, सार्वत्रिक ग्राही कहा था, तो ए बी नेगेटिव वाला होता है सार्वत्रिक ग्राही। तो ये आपको याद रखना है। एक एग्जांपल मैंने ओ वाला देख के देख लिया, ए बी वाला आपको दिमाग लगाएँ ये कैसे होता है। ओ नेगेटिव सबको क्या कर सकता है, ब्लड दे सकता है, जबकि ए बी नेगेटिव वाला सबका ब्लड ले सकता है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, यूनिवर्सल एक्सेप्टर। ये सबका खून ले, सार्वत्रिक ग्राही, ये सार्वत्रिक दाता। तो ये क्वेश्चन यहां से दोस्तों बहुत सारे आपके सॉल्व हो जाते हैं। अब बढ़ते हैं, ये तो हमने सीख लिया कि एंटीजन क्या होता है, एंटीबॉडी क्या होता है और कौन किसका ब्लड ले सकता है। तो एंटीजन और एंटीबॉडी के हिसाब से आप ब्लड क्या कर सकते हो, दे सकते हो, ले सकते हो। अब अगर मैं बात करूं कि नेगेटिव ग्रुप वाला, नेगेटिव ग्रुप वाला बंदा क्या कर सकता है, पॉजिटिव वाले को क्या कर सकता है, रक्त दे सकता है। बस इतनी सी बात याद रखना है कि नेगेटिव ग्रुप वाला बंदा जो है पॉजिटिव वाले को दे सकता है, लेकिन पॉजिटिव ग्रुप वाला बंदा नेगेटिव वाले को ब्लड नहीं दे सकता। ठीक है, तो आप इसका ड्रॉ करके देखिए क्यों नहीं दे सकता। मैंने आपको बता दिया कि पॉजिटिव में क्या होता है और नेगेटिव में क्या कहानी होती है। तो अब बढ़ते हैं आगे। अब एक दोस्तों बहुत ही गंभीर समस्या हो जाती है जब बच्चे का जन्म होता है। बच्चे का जन्म होता है तो क्या होता है, देखो कई बार क्या होता है, जो लड़का होता है, लड़का और लड़की की शादी होती है, यानी मेल और फीमेल की जब शादी होती है तो इस कंडीशन में क्या होता है, देखो अगर मेल क्या है, पॉजिटिव है, ये उस कंडीशन की बात है जब मेल क्या होता है, पॉजिटिव Blood Group वाला होता है और फीमेल क्या होती है, नेगेटिव Blood Group वाली होती है, और इन दोनों से क्या होती है, इनकी प्रथम संतान पैदा होती है। और अगर प्रथम संतान पैदा होती है तो उनका मान लो सपोज करो अगर पॉजिटिव Blood Group होता है उसकी संतान का, प्रथम जो संतान होती है, प्रथम बच्चा जो है पॉजिटिव Blood Group वाला उपस्थित होता है। पॉजिटिव का मतलब क्या है, इसमें आर एच फैक्टर आ चुका है, अपने पिता से क्या आ गया, आर एच फैक्टर आ गया। लेकिन जब माता के गर्भ के अंदर बच्चा होता है तो ये क्या करेगा, रक्त का प्रवाह इधर से इधर होएगा। लेकिन यहाँ पे तो क्या बैठा हुआ है, नेगेटिव बैठा हुआ, नेगेटिव Blood Group है, जबकि इसका बच्चे का क्या है, पॉजिटिव Blood Group है। तो इसके प्रति किसमें क्या बन जाएगा, एंटीबॉडी बन जाएगा। लड़की में क्या बन जाएगा, एंटीबॉडी बन जाएगा। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम, एंटीबॉडी तो बन जाएगा लेकिन ये सक्रिय नहीं हो पाएगा, इसलिए ये बच्चे का जन्म जो है स्वस्थ रूप से हो जाएगा, स्वस्थ बच्चा जो है पैदा हो जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ होगी दोस्तों, जब इसकी नेक्स्ट संतान होगी, अगली संतान जब होगी और अगली भी मान लो क्या हो जाता है, उसका Blood Group आ जाता है पॉजिटिव, आर एच फैक्टर इसके अंदर आ गया। लेकिन अब इस समय क्या होता है, जब प्रथम संतान हुई थी तो माता के अंदर क्या बन गया था, एंटीबॉडी बन गया था, यानी वो सैनिक बन गया था इसको रोकने वाला, आर एच फैक्टर को रोकने वाला। लेकिन तब वो सक्रिय नहीं हो पाया था, जबकि ये एंटीबॉडी एक बार दोस्तों जब बन जाता है आपके शरीर में तो ये पूरी उम्र काम करता है। कैसे काम करता है वो अपने एक टीके की मदद से भी समझेंगे। एंटीबॉडी बन गया, जब फर्स्ट संतान हुई थी उसकी एंटीबॉडी लड़की के शरीर में, माता के शरीर में क्या हो गया, बन चुका है। जब उसकी सेकंड संतान हुई और पॉजिटिव ग्रुप की हो गई तो क्या होगा दोस्तों, ये एंटीबॉडी इसके एंटीजन से क्या हो जाएगा, इसका टकराव हो जाएगा, क्योंकि जब माता इसको पोषण देगी तो क्या हो जाएगा, ये रक्त का आपस में क्या बना लेंगे, क्लॉट बना लेंगे, जैसे अलग-अलग Blood Group का बनता है, ठीक है। और बच्चे की क्या हो जाएगी, गर्भ के अंदर ही मृत्यु हो जाएगी दोस्तों, गर्भ के अंदर ही मृत्यु हो जाएगी। और इसके बाद जितनी भी संतानें होंगी, उस माता की जितनी भी संतानें होंगी, अगर वो पॉजिटिव Blood Group की होती हैं, अगर नेगेटिव की हुई तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि माता का नेगेटिव है Blood Group. अगर ये पॉजिटिव Blood Group के साथ चाहे दस संतानें पैदा हुई, चाहे पंद्रह संतानें पैदा हुई, वो सभी की सभी मृत्यु को प्राप्त करेंगी, ठीक है दोस्तों, क्योंकि अलग Blood Group आ गया। और इस चीज को हम बोलते क्या हैं, इस चीज को दोस्तों एक नाम दिया गया है, वो नाम दिया गया है गर्भ रक्ताणु कोरकता। ये एक रोग गर्भ रक्ताणु कोरकता, इसको ये नाम दिया गया है। इस प्रक्रिया जब ये होती है, गर्भ रक्ताणु कोरकता इसको नाम दिया गया है। बहुत ही गंभीर समस्या है। जब तक क्या की साइंस ने क्या नहीं की थी, तरक्की नहीं की थी, तो इसी तरह से गर्भ में बच्चों की मृत्यु होती जाती थी और लोग इस बात को क्या करते थे, अंधविश्वास के साथ जोड़ लेते थे।
कि सभी तरह के जितने बच्चे हो रहे हैं वो सारे क्या हो रहे हैं, मर रहे हैं गर्भ के अंदर। तो इसको अंधविश्वास के साथ जोड़ दिया जाता था और इस प्रकार अंधविश्वास को बढ़ावा दिया। लेकिन धीरे धीरे साइंस ने क्या की, तरक्की की। जब पता लग गया कि ये ये वाली प्रॉब्लम हो रही है तो अब क्या किया जाता है, मान लो ये कंडीशन हो गई, एंटीबॉडी फर्स्ट संतान के अंदर ही पैदा हो गया, तो 24 घंटे के अंदर अंदर, यानी डिलीवरी के 24 घंटे के अंदर अंदर माता को क्या कर दिया जाता है, 24 घंटे के अंदर अंदर आईजीजी का टीका एक आता है, आईजीजी का टीका आता है, वो लगा दिया जाता है, इस नाम से आता है आईजीजी। तो वो क्या कर देता है, इस एंटीबॉडी जो माता के शरीर में बन गया इसको क्या कर देता है, निष्क्रिय कर देता है, निष्प्रभावी कर देता है, जिससे नेक्स्ट जो संतान होती है उसमें कोई प्रॉब्लम आती नहीं। ठीक है, तो ये चीज है। तो नेक्स्ट टाइम जब भी आप क्या करोगे, ब्लड देने जाओगे या ब्लड किसी का लोगे, तो आपको Blood Group तो आपको चेक करना ही करना है और साथ में पॉजिटिव नेगेटिव भी चेक करना है, क्योंकि आर एच फैक्टर अलग है तो भी आपका अगले व्यक्ति की मृत्यु हो सकती है अगर अलग ग्रुप का आ गया, पॉजिटिव नेगेटिव में भी फर्क पड़ जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये था हमारा Blood Group. Blood Group से ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आती हैं एग्जाम में और मैंने कवर करने की कोशिश की है। फिर भी अगर आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।